आज के इस वीडियो में हम लोग इतिहास के एक बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन को डिस्कस करने वाले हैं। तो देखिए हमारे पास आज का क्वेश्चन क्या है कि ब्रेटन वुड्स समझौता का क्या अर्थ है, और ये जो क्वेश्चन है कुछ इस प्रकार से भी पूछा जा सकता है। तो देखिए यहाँ पर क्या है कि युद्धोत्तर अंतर्राष्ट्रीय आर्थिक व्यवस्था को ब्रेटन वुड्स व्यवस्था भी कहा जाता है, क्यों? देखिए एक्चुअल में बात ये रहा कि जब हमारा द्वितीय विश्व युद्ध खत्म हो जाता है, और द्वितीय विश्व युद्ध हमारा उन्नीस सौ उनचालीस से लेकर 1945 तक चला था, तो जब द्वितीय विश्व युद्ध खत्म हो जाता है तब बहुत सारे मतलब देशों का जो आर्थिक स्थिति था, उन लोगों का जो अर्थव्यवस्था था डाउन हो चुका था। तो इसी के चलते ब्रेटन वुड्स समझौता किया गया था। और ये ब्रेटन वुड्स समझौता क्या है, इसमें किस किस चीज़ का स्थापना हुआ था, हर एक चीज़ के बारे में डिस्कस करते हैं। तो चलिए सर देख लीजिए, यहाँ पर देखिए इसका जो उत्तर होगा कुछ इस प्रकार से होने वाला है, और एक एक करके हम लोग हर एक पॉइंट्स को बहुत ही अच्छे तरीके से समझते हैं। देखिए यहाँ पर हमारे पास जो सबसे पहला पॉइंट है क्या है कि द्वितीय विश्व युद्ध जो कि उन्नीस सौ उनचालीस से लेकर 1945 तक चला था, तो द्वितीय विश्व युद्ध के बाद अंतर्राष्ट्रीय व्यवस्था और विकास के लिए अमेरिका में स्थित न्यू हैम्पशायर के ब्रेटन वुड्स नामक स्थान पर 1944 में एक समझौता हुआ, जिसे ब्रेटन वुड्स समझौता कहते हैं। देखिए बात को समझिए, एक्चुअल में हमारा द्वितीय विश्व युद्ध जो हमारा खत्म हुआ था 1945 में खत्म हुआ था, लेकिन देखिए जब युद्ध चल रहा था तो उसी टाइम पता चल गया था कि बहुत सारे एक्चुअल में क्या हुआ था कि देखिए जब युद्ध चलता है ना तब बहुत सारे देशों का आर्थिक स्थिति मतलब खराब हो जाता है, उसमें बहुत कोई मतलब लोग मारे जाते हैं, सेना मारे जाते हैं, बहुत क्षति होता है सामानों का, जिससे कि अभी मतलब रूस और यूक्रेन में चल रहा है लड़ाई। तो जब भी लड़ाई होता है ना सर तो बहुत ज़्यादा नुकसान हो जाता है। तो पहले से ही मतलब पता था कि नुकसान तो हो ही गया है, तो 1944 में ही एक समझौता कर लिया गया है, जिस समझौता का नाम है ब्रेटन वुड्स समझौता। देखिए इस समझौता में एक्चुअल में क्या हुआ है तो दो चीज का स्थापना किया गया है, एक का नाम है आईएमएफ यानी कि इंटरनेशनल मॉनेटरी फंड, जिसको हम लोग बोलेंगे अंतर्राष्ट्रीय मुद्रा कोष, और एक का स्थापना किया गया है आईबीआरडी यानी कि international bank for reconstruction and development, जिसको हम लोग विश्व बैंक के नाम से यानी कि वर्ल्ड बैंक के नाम से भी जानते हैं। तो देखिए सर यहाँ पर साफ साफ जो लिखा गया है, यहाँ पर मैंने आपको क्या बताया कि द्वितीय विश्व युद्ध के बाद अंतर्राष्ट्रीय व्यवस्था और विकास के लिए अमेरिका में स्थित न्यू हैम्पशायर के ब्रेटन वुड्स नामक स्थान पर 1944 में एक समझौता हुआ, जिसे ब्रेटन वुड्स समझौता कहते हैं। अब आगे क्या है, इस समझौते का मकसद आर्थिक स्थिरता तथा पूर्ण रोजगार बनाए रखना था। इस समझौते में दो संस्थाओं की स्थापना की गई जो निम्न प्रकार से है। देखिए पहला क्या है कि सदस्य देशों के विदेश व्यापार में लाभ और घाटे से निपटने के लिए ब्रेटन वुड्स समझौता में आईएमएफ की स्थापना की गई। आईएमएफ में क्या होता था, मतलब मान के चलिए कोई भी मतलब जैसे कि विदेश व्यापार होगा उसमें जो भी लाभ होगा घाटा होगा तो उससे निपटने के लिए ब्रेटन वुड्स समझौता में आईएमएफ की स्थापना की गई, जिसको बोलेंगे इंटरनेशनल मॉनेटरी फंड यानी कि अंतर्राष्ट्रीय मुद्रा कोष। इसका मतलब देखिए कभी कभार पूरा नाम भी पूछ लिया जाता है कि आईएमएफ का पूरा नाम बताइए, तो आप लोग बताएंगे इंटरनेशनल मॉनेटरी फंड यानी कि अंतर्राष्ट्रीय मुद्रा कोष। फिर आगे क्या है देखिए दूसरा नंबर, द्वितीय विश्व युद्ध के बाद पुनर्निर्माण के लिए पैसे का इंतजाम करने के वास्ते आईबीआरडी का गठन किया गया, जिसे विश्व बैंक यानी कि वर्ल्ड बैंक के नाम से भी जाना जाता है। इसको हम लोग विश्व बैंक भी कहते हैं। आईबीआरडी माने हो गया international bank for reconstruction and development, जिसको हम लोग बोलेंगे हिंदी से अंतर्राष्ट्रीय पुनर्निर्माण एवं विकास बैंक, और इसे हम लोग विश्व बैंक भी कहते हैं। देखिए एक्चुअल में ये जो हमारा आईएमएफ है और ये जो आईबीआरडी यानी कि जो विश्व बैंक है, इन दोनों को क्या बोला जाता है, ब्रेटन वुड्स की जुड़वा संतान कहा जाता है। इस बात का आप लोग याद रखिएगा। और ये जो क्वेश्चन है इसका ये रहेगा सिंपल सा और प्यारा सा आंसर। तो अगर आपको वीडियो पसंद आया तो वीडियो को लाइक करिए। तो मिलते हैं अगले वीडियो में। थैंक यू, जय हिंद।